कि अट बात करने वाले हैं और यहां दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि और प्रोडक्ट कि क्या-क्या फायदे हैं और यह प्रोडक्ट हमें किस प्रकार फायदा कर सकता है दोस्तो ओवियो डॉक की बात करें तो यह प्रोड़क्ट मोटापा को कम करने में हमारी हिल्प करता है यह product मोटापा सरीर का वजन अगर अधिक बढ़ा हुआ है बहुत ही ज्यादा सरीर का वजन है चरवी है फायट है तो उसको कम करने में यह product बहुत ही help करता है आपकी दोस्तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ इसका जवाब आप comment box में दे सकते हैं सवाल यह है कि मोटापा क्योंकि आज के इस topic पे जो हम बात कर रहें वो मोटापा है तो आप लोग बताईए कि मोटापा क्या है obesity क्या है दोस्तो मैं यह सवाल यह question आप लोगों से इसलिए पूछ रहा हूँ क्योफिए आप लोगों को पता होना चाहिए कि आज का जो वीडियो है वो मोटापा के उपर ही है तो इसलिए मैं इसको कोशन कर रहा हूँ कि आप लोग मोटापे को किस प्रकार से जानते हैं और यह मोटापा कैसे होता है इसका जवाब क्या है हम आगे इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तो आपके जवाब कई तरह के हो सकते हैं लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ तो ऐसे व्यक्ति को ऐसे इनसान को मोटापा या मोटा इनसान या जिसके सरेड में बहुत ही ज़ता चरबी होती है उसे भी मोटापा या मोटा इनसान बोल सकते हैं आप मोटापे के करण आपको बहुत ही गंभीर बिमारियों का सामना करना पड़ सकता है अगर आपने सही समय पे अपना वजन कंट्रोल नहीं किया तो बच्चों में भी मोटापे की समस्या बहुत ही तेजी से बढ़ रही है हर साथ में से एक बच्चा मोटापे का सिकार है मोटापे की वज़ा से हमें बहुत ही ज्यादा परिशानियों का सामना करना परता मोटापे की वज़ा से यह सभी प्रोब्लम आपके डेली लाइफ में आपको हमेशा बनी रहती हैं रोज यही नहीं इसके वज़ा से और भी गंभीर बिमारिया और भी जान लेवा बिमारियों का सामना करना पढ़ सकता है मोटापे की वज़ा से दोस्तो अगर आप इन सभी प्रोब्लम से बचना चाहते हैं अगर आप अपना मोटापा अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में जिस प्रोड़क्ट के बारे में बात करेंगे वह प्रोड़क्ट 99% आपकी हेल्प करेगा मोट दोस्तो यह product herbal ayurvedic है और इसका कोई side effect नहीं है और यह सिर्फ और सिर्फ हमारे सरीर में जो ज्यादा वजन बढ़ जाता है अधिक चर्वी होती है मोटापे को कम करने के लिए इस विसल बनाया गया है दोस्तो यह obio dog आपके सरीर में मोटापे से जुड़ी सभी समस्या को खत करने में या obio dog आपकी help करता है जी हां दोस्तो और इसलिए आज हम इस वीडियो में obio dog के बारे में पूरी detail से बात करेंगे हम बात करेंगे कि इस obio dog के क्या-क्या फाइदे हैं इसमें कौन-कौन से composition है इसको कैसे इस्तमाल करना है इसके परहेज क्या करना है इसको कैसे प में मिलेगी दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपने हमारे यूटूब चैनल एशली पियस को अभी तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाए जिससे हमारे च तरीके से शरीर के वजन को कम करता है मोटापे को खत्म करता है दोस्तो अगर कोई भी व्यक्ति आपको मिलता है या कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो ओवरवेट है वह अपना वजन नहीं कम करना चाहता हूं वह सोचता है मुझे अपना वजन कम करने के जरूरत नहीं है मैं जि कभी भी हार्ट अटेक आ सकता है यहां तक हार्ट के साथ साथ उसके लीवर और किड्नी में हमेशा खत्रा बना रहता है तो यह सब प्रॉब्लम उनको हो सकती है जिनका वजन बहुत ही ज्यादा है ओबियो डॉक शरीर में जमी चर्बी को गला कर बाहर निकाल देता है यह ओबियो डॉक एक महीने में 2-3 किलो आपका वजन कम कर देता है अगर आप सही डाइट चार्ट और बताए गए तरीके से इस प्रोटक्ट का यूज करते हैं और अपलाई करते हैं तो ओबियो डॉक का कोई side effect नहीं है दोस्तों मोटापा दो तरीके से कम किया जा सकता है या तो fight को जो हमारे सरीर में fight है चर्बी है उसको गला दिया जाए या तो जला दिया जाए लेकिन मैं आपके जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि यह ओबियो डॉक हमारे सरीर में जो जमी हुई चर्बी है जो मोटापा है उसको गला कर हमारे सरीर से मल मूत्र के सहारे से बाहर निकाल देता है यह ओबियो डॉग आपके सरीर में जो चर्वी होती है उसको गला कर आपके सरीर से धीरे धीरे बाहर निकालता है जिससे आपको कोई भी किसी भी तरीके का नुकसान नहीं पहुँचता है दोस्तो वजन कम करने का सबसे सही तरीका है आपका डाइट चार्ट क्या खाते हैं क्या पीते हैं यह सब कुछ उस पर निर्भर करता है अगर आप एक तरफ सोचते हैं कि हमारा वजन कम हो जाए और दूसरी तरफ आप तला हुआ फास्ट फूड पिज्जा बर्गर चाउमें यह सब ओईली वाली चीज़े फैट वाली चीज़े खूब खा रहे हैं और आप सोचते हैं कि वजन तो कम होई जाएगा तो मैं आपके जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि आप जिंदगी बार ओब्यों करते रहेंगे यह कोई भी नुक्सा अपना लीजिए वजन कम करने के बारे में सोचे यह ओब्यों डॉक आपके सरीर में जो वजन होता है उसको कम करता है मोटापे को कम करता है और सरीर में जो कोलेस्टरॉल की मातरा होती है उसको भी कम करता है यह ओब्यों डॉक ऐसे डिटी की समस्या को खत्म करता है और पेट की समस्या गैस बनना पेट साफ ना हो और इसका यूज करने से जब आप बदन कम करते हैं तो इसमें कोई भी आपको कमजोरी नहीं होती कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं होता है दोस्तों अगर ओबियो डॉक के इंग्रिडियन्ट के बारे में बात करें तो इसके इंग्रिडियन्ट में ही इसके काम करने का तरीका छिपा होता है इसके सभी इंग्रिडियन्ट की बात करें तो इसमें सबसे पहले आता है ग्रीन टी ग्रीन टी के अंदर कैफीन नामक तब तो पाया जाता है जब कैफीन आपके दिमाग तक पहुंसता है दिमाग को एक मैसेस देता है कि खाना को जल्दी से पचाना है और एनरजी को फास्ट करता है इसमें गारलिक और कुकुम फ्रूट है इन दोनों को काम होता है या नेच्रल तरीके से आपकी जो भूख होती है उसको एक लेवल पे रखता है एक बैलेंस में रखता है ज्यादा भूख लगने नहीं देता है यहाँ हेपेटाटिस को कंट्रोल करता है ओबियो डॉख आपके बॉड़ी के जो फैट होते है न उसको यूज करता है आपके सरे में जो चर्वी होती है उसको यूज करके एनरजी में कनवर्ट करता है जिससे आपको किसी भी प्रकार का वीकिनेस के कमजोरी महसूस नहीं होती है दोस्तो इसमें डाले गए सभी इंग्रेडियन्ट की बात करें तो इसमें एलोवेरा, रस डाला गया है गगल का एक्ष्टैक डाला गया है गार्लिक डाला गया है, कुकन फूर्ट, ग्रेंट, टी दोस्तो इस ओबियो डॉख में जो हंडेट परसंट सुद्ध आयरवेदिक जड़ी बूटियों से तयार किया गया एक विशेश मिस्रण है इन जड़ी बूटियों का आप इस ओबियो डॉक का इस्तमाल करके अपने सरीर का वजन कम कर सकते हैं या अगर अपना सरीर का वजन कम करना चाहते हैं तो उस वजन को कम करने में या ओब पार संपर्थ करें या जिससे भी आप या प्रोड़क्ट ले रहे हैं खरीद रहे हैं उससे इस प्रोड़क्ट के बारे में पूरी जनकारी ले किसको कैसे खरीदना है कैसे यूज करना है कैसे पीना है इसके बारे में एक बार जनकारी ज़रूर लेना है खाने पीने पर है ब्रसमंदन करने के बाद या जब इक्सरसाइज करने जाते हैं तो 30-40 ml खाली पेट गुंगुने पानी के साथ इसको पीना है खाना खाने के एक या दो घंटे पहले ओवियो डॉब को पीने के बाद आप एक्सरसाइज करने के लिए या थोड़ा सा जॉगिंग करने के लिए के लिए जा सकते हैं गर्म या गुनगुना पानी खुब पीना है पानी को कैसे पीना है एक एवरेज निकाल सकते हैं आप अपने वजन के हिसाब से आपका जो जितना बॉड़ी वेट है जितना आपके शरीर का वजन है ऐसे 60 kg के आप है तो उससे उसको 16 को 20 से डिवाइड करना है उसके बाद जितना रिजल्ट आता है उतना लिटर आपको पानी पीने इस तरीके से अपने बॉड़ी वेट के हिसाब से कलकुलेशन कर सकते हैं कि आपको कैसे पानी पीना या कितना लिटर पानी पीना है एक दिन में दोस्तों जब आप ओब ओड़ को पीना फुजर ताजे फ़ल भी खा सकते हैं हरी सबजी सलाद भी खा सकते हैं पीं सकते हैं और पाणी आपको ज्यादा से ज्यादा पीना खाना खाने के लिए आपको किस प्रकार से खाना खाना है जिस खाने को आप छे रोटी पहले एक बार में खा लेते थे आदा किलो चावल एक बार में खा लेते थे तो आप क्या करना है कि आपको यही खाने को तीन बार में खाना है साम सुबा दोफार थोड़ा-थोड़ा करक जिससे आपके body में movement जरूर होना चाहिए, physical work जरूर होना चाहिए, जिससे आपको हलका सा पसीना जरूर आना चाहिए अगर आप सुबह साम एक घंटे का time निकाल कर exercise करते हैं तो इसका result और ज्यादा बढ़ जाता है और आपको कम समय में ज्यादा फाइदा मिलना सुरू हो जाता है, और आप अपने खाने पीने में अपने diet chart को अच्छे से तयार कीजिए, हमें क्या आप खाना है, क्या नहीं खाना इस पर विशेज ध्यान देजिए आप, प्रोड़क्ट को पीते समय, दोस्तो अब्यो डॉक की प्राइस की बारे में बात करें कि इसको आप कैसे या कितने रुपए में खरीज सकते हैं, तो इसकी MRP प्राइस की बात करें तो 2,189 रुपए इसका डीपी प्राइस है, 1000 ml मतलब 1 लिटर की बोटल इतने रुपए में मिल जाएगा, दोस्तो अगर आप यह प्रोड़क् एसके खरीदना है, इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं, दोस्तो आज के इस वीडियो में हमने ओबियो डॉक रस के बारे में पूरी डिटेल से बात की, दोस्तो यह वीडियो आपको कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, वीडियो को आप सुष्ट रहिए मस्त रहिए और आप में लाइफ को इन्जॉई किजिए जै हिन जय भारत है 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 था है है है